ले जनाब, इस लेक्चर के अंदर हम Flask की एक ऐप बनाने वाले हैं जिसके अंदर हम text to speech जो है वो ऐप डेवलप करेंगे। एंड ये ऐप को डेवलप करने के लिए हमारे स्टूडेंट्स में से काफ़ी स्टूडेंट्स के कोड मेरे पास आए थे and then I develop this app from that code, और उन लोगों के नाम भी मैं आपके सामने पेश करता रहूँगा। इस Flask की ऐप को आप मल्टीपल पर्पसेज के लिए यूज़ कर सकते हैं, यानी कि text to speech को कन्वर्ट करने के लिए। And let's do it. और ज़ाहिर बात है जो टिकटॉक पे या डिफरेंट किस्म की ऐप्स के ऊपर अपनी रोबोटिक वॉइस को चला के ऑटोमेटेड यूट्यूब चैनल या टिकटॉक चैनल्स बनाना चाहते हैं, they can do it. मैं स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ, यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन आ रही होगी। अब देखते हैं कि हम किस तरीके से ये ऐप डेवलप करते हैं। ये हमारे पास text to speech ऐप है नंबर सेवन पे, और GitHub Repository का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ पे जाके आप इसको देख पाएंगे आफ्टर this lecture. तो हमारे पास ये एच टी एम एल का एक डॉक बना हुआ है जो फ्रंट एंड है, and this front end will look like this, यानी कि आपका जो फ्रंट एंड है वो कुछ इस तरीके से है और इसके अंदर आपके पास एक आपने तस्वीर जो है वो भी ऐड की है। ऑब्वियसली ये तस्वीर हमारे पास जब हम स्ट्रीमलिट की ऐप बना रहे थे तब भी यूज़ की थी, and then you can also change this तस्वीर based on your own preferences. आप क्या करते हैं, यहाँ पे अपना टेक्स्ट ऐड करेंगे, यहाँ से अपना मॉडल चूज़ करेंगे और यहाँ पे वॉइस चूज़ करेंगे एंड एम पी थ्री के अंदर कन्वर्ट करके you can actually view that. अब ये सारा काम किसके थ्रू हो रहा है? ये हमारे पास फ्रंट एंड है। फ्रंट एंड क्या होता है? फ्रंट एंड वो चीज़ होती है जो आपके पास बेसिकली सामने आपको नजर आती है, ठीक है। And then we have back end. Back end में आपके पास python की फाइल है, फ्रंट एंड में आपके पास एच टी एम एल का कोड है। ऑब्वियसली आप इसके अंदर सी एस एस, जावा और डिफरेंट किस्म की आप प्लस माइनसेस इसमें कर सकते हैं, टोटली अप टू you. जो इमेज का सोर्स है, अगर आप इस इमेज को चेंज करना चाहते हैं, you can also do something कि आप यहाँ पे नई इमेज को ऐड कर दें। और ऑब्वियसली ये जो ऐप का मेजर पार्ट है वो रिजवान भाई जो हमारे स्टूडेंट है उनकी ऐप जो है उनमें से लिया गया है। Thank you Rizwan. सो अब हम देखते हैं कि ये किस तरीके से ये मॉडल पूरा काम कर रहा है। आपको अगर openai के ऊपर जाएं, आप openai मॉडल्स की बात करें तो उन मॉडल्स के अंदर एक मॉडल है जिसका नाम है विस्पर, ठीक है। विस्पर एक ऐसा मॉडल है जो सुन के आपको बताता है, और text to speech के लिए आपके पास डिफरेंट मॉडल हैं जिसमें T T S one and T T S H D दो मॉडल्स हैं, ठीक है। सो text to speech जब हमने करना है और उसकी ऐप बनानी है, then we will be using this T T S model, और जब हमने स्पीच टू टेक्स्ट करना है then we will use Whisper model. और इन दोनों मॉडल्स के ऊपर हम बात कर चुके हैं, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये आपके पास tts मॉडल है, आप openai के मॉडल्स पे जाएं और ये विस्पर मॉडल है। और ऑब्वियसली हम openai की ए पी आई की को यूज़ करके ये सारे काम आज करने वाले हैं, and then we will see कि how how this everything is working fine. और इसके लिए आपको ए पी आई की की ज़रूरत होगी, which we are going to produce by looking into our A P I keys, ठीक है। अब इसके अलावा जब हम इस ऐप को डेवलप करेंगे, we will see the back end code here. ये हमारे पास बैक एंड कोड है और बैक एंड कोड के अंदर आप देख सकते हैं कि हमारे पास Flask को हम इंपोर्ट करेंगे समथिंग लाइक this, और हमारे पास यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम आएगा, टेम्प फाइल आएगी, पाई डब आएगी। ये बेसिकली ये लाइब्रेरी है जो आपके पास डबिंग के लिए यूज़ होती है, या आप कह सकते हैं कि text to speech के लिए यूटिलाइज की जाती है। एंड then आपके पास openai है। तो हम Flask का पहले जो है Flask की ऐप को स्टार्ट करेंगे, इंस्टेंशिएट करेंगे एंड then हमारे पास यहाँ पे अपनी एपीआई की देंगे। और स्टूडेंट्स जमा करवाते वक्त बाकायदा इसको लिखते हैं कि सर यहाँ पे एपीआई की देनी है। ऑब्वियसली भाई जब API key is equal to sir यहाँ पे लिखा हुआ है, so we will provide the API key. यहाँ पे मैं अपनी नई एपीआई की जनरेट करता हूँ और इसको मैं tts के नाम से सेव करता हूँ और इस एपीआई की को मैं बेसिकली यहाँ पे पेस्ट करूँगा and then we will see कि how how does this work. और एपीआई की के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपनी चैट जीपीटी की आईडी लगानी पड़ेगी and then from here you can generate your API key. यहाँ से आप अपनी एपीआई की कर सकते हैं। मैंने tts वाली अपनी एपीआई की ऑलरेडी बना ली हुई है क्योंकि मेरे पास अकाउंट के अंदर कोई पाँच सात डॉलर मैंने रखे हुए हैं। It's not really expensive, simply easy है। तो मैंने यहाँ पे एपीआई की अपनी दे दी। अगर आप इस एपीआई को यूज़ भी करते हैं तो आप अपना टाइम ज़ाया कर रहे हैं, because the thing is कि ये एपीआई की अवेलेबल तो है लेकिन ये बहुत शॉर्ट टाइम के लिए अवेलेबल है, जितनी देर तक मैं लेक्चर दे रहा हूँ उसके बाद अवेलेबल नहीं होगी। So don't try this at home वाली सीन आ गया, वरना आप अपना टाइम ज़ाया कर रहे हैं क्योंकि मैं इसको डिलीट करने वाला हूँ after this lecture. Then you have to route your app. कहाँ पे स्टार्ट करनी, जहाँ पे ये मेन ऐप पड़ी हुई है वहीं से इसे राउट करना है, ठीक है। और index dot H T M L के ऊपर इसको चलाना है हमने। और यहाँ पे जब हमारे पास पोस्ट आ जाएगी तो we can also take a request form जिसके अंदर टेक्स्ट है, मॉडल है, वॉइस एंड फॉर्मेट है। ये क्या चीज़ें हैं, जैसे मैंने पहले भी बताया, जब आप text to speech के मॉडल के ऊपर जाते हैं, फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे आ, इस चीज़ पे आता हूँ, मॉडल्स पे आता हूँ, tts पे क्लिक करता हूँ, then you will see कि आपके पास मल्टीपल मॉडल्स हैं। पहली चीज़ तो ये text to speech के अंदर, और text to speech के अंदर मॉडल्स के साथ साथ आपके पास इस एपीआई को यूज़ करने के लिए डिफरेंट किस्म की वॉइसेज हैं। अलॉय की वॉइस है, इको की वॉइस है, फैबल है, ऑनिक्स है, नोवा है। तो you can actually choose these voices. तो इसका फंक्शन भी इसके ऐप के अंदर रखा गया and then you can also have an output after this all files. और साथ ही साथ हमने ये भी किया हुआ है कि आप text to speech का जो बेसिक मॉडल है वो भी देख सकते हैं और वन एच डी भी देख सकते हैं। It's totally up to you which one you want to use. Obviously it comes under the price of your API key. तो हमने यहाँ पे एम पी थ्री के अंदर इसको कन्वर्ट करेंगे। ऑब्वियसली हम ये कोड जो है एम पी थ्री को यूज़ करने के लिए, एम पी थ्री फाइल को सेव करने के लिए करेंगे। And then at the end हमारे पास इस ऐप को रन करेंगे। ऑब्वियसली ये वाला जो कोड है ये बेसिकली आपको पहले भी मैंने बताया हुआ है कि text to speech को आप कैसे यूज़ करते हैं। सो मैं इस कोड को सेव करता हूँ बाकायदा, और ये एच टी एम एल है हमारा। एच टी एम एल को अगर हम व्यू करें then it will look like this, ठीक है। सो हमारे पास यहाँ पे हम टेक्स्ट लिखेंगे and then we can actually convert that audio. Let's see how it works, if it works और not work, so we will see that. मैं यहाँ पे अपना टर्मिनल साहब को ओपन करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे लेट्स सी अगर ये क्लियर करता है, कंट्रोल एल भी नहीं चलता है इसका, okay no problem. By the way मुझे बताइए कि कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर हम क्लियर कैसे कर सकते हैं। But on the other side see, मैं यहाँ पे लिखता हूँ एल एस, बल्कि डी आई आर लिखना है क्योंकि ये विंडो है। So I will go into zero seven text to speech and then python app dot py. मैं इसको रन करता हूँ।
And sometimes it will ask you कि आपके पास फ़लाँ चीज़ नहीं है, फ़लाँ चीज़ नहीं है, it may not work, और उसको आप इंस्टॉल करें जिसके अंदर F F M P E G का जो आपके पास एक लाइब्रेरी है, या आप इसे कह सकते हैं ये एक पूरा सॉफ्टवेयर है which you need to download. अगर नहीं काम करेगा so this could be an error. ये हमारे पास text to speech की जनाब पूरी की पूरी एप्लीकेशन आ गई है। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। This is how it looks like. यहाँ पे ऑब्वियसली इसका साइज इमेज का बहुत बड़ा है, हम इसको रिड्यूस करेंगे बाद में। So this app converts text to speech using openai T T S one and T T S one H D model. Please enter your A P I key and do not share with others. ये भी रिजवान ने बताया हुआ था, so I, I actually appreciate that one. So हम यहाँ पे लिखते हैं hello welcome to our text to speech converter by Codanics, और यहाँ पे मैं T T S one model select करता हूँ, अलॉय की या इको की आवाज़ सेलेक्ट करता हूँ, एम पी थ्री या किसी भी अंदर कन्वर्ट करने के लिए मैं इसको यूज़ करता हूँ, मैं एम पी थ्री यूज़ करता हूँ, इसको कन्वर्ट करता हूँ। अगर ये एरर देगा तो हमारे पास एरर पहले से आ चुकी है, विच इज़ कि आपके पास यहाँ पे F F M P E G नहीं है। सो अगर ऐसा कोई मसला हुआ then we will see, but it actually converted the file और ये डाउनलोड्स के अंदर ऑलरेडी चली गई है यहाँ पे। And here is the file. मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करता हूँ एंड इसे ओपन विद मीडिया प्लेयर करने की कोशिश करता हूँ, if I can actually view that. और बल्कि नहीं, मीडिया प्लेयर को ओपन करते हैं just once, and it is working fine by the way. Let's see,
Hello, welcome to our text-to-speech converter by Codanics.
सही है।
Hello, welcome to our text-to-speech converter by Codanics. Hello, welcome to our text-to-speech converter by Codanics.
तो हमारे पास ये इस तरीके से वॉइस जो है वो सेव हो गई है, ठीक है। So another thing what we can do is like, और सुनाओ कैसे हो, सब ठीक ठाक है। अब हम देखते हैं कि ये गोरे हमारी आवाज़ को किस तरीके से प्रोनाउंस कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ओनिक्स को करता हूँ, कन्वर्ट करता हूँ। It will take some time, लेकिन एपीआई की बेस पे ये सारा text to speech convert करके डाउनलोडेड फोल्डर के अंदर आ जाएगा, like this. I will go back to download. यहाँ पे मैं क्लिक करके इसको ओपन करता हूँ।
Hello, welcome to our text-to-speech converter by Codanics.
ये पहले वाली वॉइस थी, अब ये वाली दूसरी है, इसको मैं ओपन करता हूँ।
और सुनाओ कैसे हो सब ठीक ठाक है।
हाँ चेक करो, गोरा आ गया।
और सुनाओ कैसे हो सब ठीक ठाक है। और सुनाओ कैसे हो सब ठीक ठाक है।
और सुनाओ कैसे हो, सब तीता के थत्था गोरा। चलो खैर, ये हमारे पास इस तरीके से ये ऐप बन चुकी है। और अब अगली चीज़ ये है कि यहाँ पे अब हम कुछ और लिखते हैं, बल्कि T T S one H D करते हैं। सेम चीज़ को मैं कन्वर्ट करता हूँ just to show you the difference between these two files. और हमारे पास ये वाली जो है ये सैंतालीस के बी की फाइल है। अब दूसरी फाइल जो जनरेट हुई है वो हमारे पास सेम फाइल है और वो इकहत्तर के बी की है। So you can see the difference, इसकी क्वालिटी डिफरेंट होगी।
Hello, welcome to our text-to-speech con-
Not this one, it should be this one.
और सुनाओ कैसे हो सब ठीक ठाक है।
ये एच डी थी।
और सुनाओ कैसे हो सब ठीक ठाक है?
अच्छा, एच डी के अंदर क्वालिटी और भी अच्छी हो जाती है,
और सुनाओ कैसे हो सब ठीक ठाक है?
सही हो गया। सो एच डी के साथ आप जैसे ही बढ़ाते रहेंगे तो उसका वन टू के बी का फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ hi three motivational, motivational tricks to work on YouTube channel, ठीक है। सो, आप क्या कर सकते हैं, एक यहाँ पे जो एडिशन मैं सभी को बताना चाहूँगा कि आप यहीं पे अगर चैट जीपीटी की openai को यूज़ करके प्रॉम्प्ट और टेक्स्ट की बेस पे कन्वर्ट करें। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि make an audio of three main tricks to monetize YouTube channel. So क्या करें, यहाँ पे चैट जीपीटी उस चीज़ को ले, मोनेटाइज करने के बाद हमें finally at the end response दे, सॉरी इस इन तीन ट्रिक्स को बताने के बाद हमें रिस्पॉन्स दे। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे इसको कॉपी करता हूँ, then I have to go to ChatGPT या किसी और प्लेटफॉर्म के ऊपर। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे जाता हूँ, अ, परप्लेक्सिटी के ऊपर, perplexity, perplexity AI, let's see, perplexity के ऊपर चले जाते हैं and we can use different kind of models here, और हम वहाँ से क्वेश्चन पूछ के इसके अंदर डालते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ, give me the content of 33 second, अच्छा भाई, give me the content of 33 seconds YouTube short, ओहो, give me the content of 33 seconds of YouTube short with a script on why you need to learn Python in 2024, ठीक है। सो हम इससे स्क्रिप्ट लेंगे और उसको text to speech में कन्वर्ट करेंगे and then you can use different kind of images और स्लाइड शो और उसकी बेस पे आप अपनी एक शॉर्ट बना सकते हैं। So this is how you can use different kind of models. Uh, let's see, write the script for me please, let's see. तो ये हमारे पास एक स्क्रिप्ट आ गया, give me only the script with punctuation to do text to speech task.
सो यहाँ पे मैं इसको कॉपी करता हूँ। अब एम ही मैंने उठा के वो वाला टास्क जो है वो ले लिया, इसको मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ, पेस्ट करता हूँ, and then I will convert this, right. इस ऐप में एक और कमी क्या है कि आप अपनी मर्जी का नाम रख सकें यहाँ पे, and you can ask user to provide the name of this download, क्योंकि अभी जो डाउनलोड है वहाँ पे सही नाम नहीं आ रहा। So this can be an addition. अब देखते हैं कि जी यहाँ पे हमारे पास किस तरीके से चीज़ आई है। ये वाली को मैं ओपन करता हूँ, 306 वाली,
In 2024, the demand for Python skills is soaring. Python is versatile, powering websites, AI, and more. Learning Python opens doors to exciting career opportunities. Join the Python community and future-proof your skills in 2024.
देखा, समझ आई? और, और ये लग नहीं रही ai की वॉइस है। अगर आप गौर करें ना, मैंने अभी नोट किया है एक बात कि सांस भी लेता है वो,
In 2024, the demand for Python skills is soaring.
देखा ऐसे करके,
Python is versatile, powering websites, AI, and more. Learning Python opens doors to exciting career opportunities. Join the Python community and future-proof your skills in 2024.
right. So this is how you can actually do your work. अब यहाँ पे इस ऐप को मैं कंट्रोल सी करता हूँ, क्लोज करता हूँ, यहाँ से भी क्लोज करता हूँ, and this work is, uh, very nice, लेकिन इसमें कुछ लिमिटेशंस जो मैंने आपको बता दी हैं। अब आपने क्या करना है, उन लिमिटेशंस को दूर करना है जिसमें मैंने लिमिटेशंस आपको बताई हैं, और यहाँ पे मैं कमेंट के अंदर भी लिख देता हूँ, and add the name option to save the file. Number 2 is make this app a multi model app and so on, ठीक है। सो यहाँ पे इस तरीके की चीज़ें आप ऐड कर सकते हैं, and then use responsive image, क्योंकि इमेज बहुत बड़ी है, ठीक है। And this is how you can do the things. अब यहाँ से मैं अपनी ए पी आई की को यहाँ से रिमूव करने वाला हूँ ताकि ये आपके पास ना जाए, अदरवाइज ये डिलीट हो जाती है, और यहाँ से ये ऐप आपको मिल जाएगी। दिस इज़ हाउ जनाबे वाला आप अपनी ऐप खुद से जनरेट करके अपना टेक्स्ट टू और स्पीच ऑडियो खुद से अच्छे वाला बना सकते हैं। एंड इंशाल्लाह फ्यूचर के अंदर मैं वॉइस क्लोनिंग ऐप के ऊपर भी काम कर रहा हूँ, और वो भी आपके सामने बहुत जल्द आने वाली है कि आप किसी की वॉइस पकड़ें या अपनी वॉइस पकड़ें और उसे क्लोन कर लें। और आपको पता होगा दुनिया में इस वक्त इस तरह की काफ़ी ऐप्स आ चुकी हैं, ये वेबसाइट आ चुकी हैं कि आप अपनी वॉइस को क्लोन कर सकें और फेसलेस वीडियो बना सकें, और लोग लाखों रुपया कमा रहे हैं, लाखों नहीं करोड़ों नहीं बल्कि मैं कहूँगा मिलियंस डॉलर्स कमा रहे हैं based on those kind of app. और इंशाल्लाह अगर आप इस तरीके से Flask पे सीख जाएंगे देन आहिस्ता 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 आप डिफरेंट किस्म की ऐप्स को बना सकते हैं। यहाँ तक के लिए इतना ही। इस ऐप को आपने अच्छे तरीके से समझ लिया, दैट्स ग्रेट थिंग। अब चलेंगे हम नेक्स्ट ऐप्स की तरफ। अगर आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, शेयर नहीं किया शेयर कर दें, सब्सक्राइब नहीं किया तो डू इट। और ये छोटी सी सेलिब्रेशन इस वजह से है because we are going to give you another chance to learn more. Description में लिंक है, 6 माह का कोर्स हमारा अवेलेबल है आप सबके लिए, आप वहाँ पे फ्री में जाके इनरोल करवा के सीख सकती हैं। See you in the next video.